Hello everyone, this is Neha Nishad and welcome to Engineering Study Circle एक पर फिर से मैं आपका सौगत करती हूँ आज हम लोग देखेंगे Proverbs जिसको कहावते बोलते हैं हिंदी में कहावत बोली जाती हैं और ये वो कहावते हम लोग इसमें complete कर रहे हैं जो क्या है हम लोगों का exam में mostly पूछी जाती हूँ ये हमारी रहेगी, क्लास टू रहेगी, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी क्लास को फर्स्ट है हमारी, a born child reads the fire क्या होता है, a born child reads the fire और एक दूसरा भी है, once bitten, twice shy इसका हिंदी में मंत्र, हिंदी में देखेंगे इसका meaning तो क्या होता है, दूद का जला, छाच को भी फूख कर पीता है यानि कि अगर कोई एक बार किसी से, कोई व्यक्ती से गलती हो जाए तो वो lifetime क्या करता है, वो साबधानी बरता है और अपना जो भी कारे होता है, वो बहुत साबधानी पूर्वक करता है तो इसको क्या करेंगे, साथ साथ में आप नूट्स पनाते चलेगा ताकि ये आपके एक्जाम के लिए बहुत ही जादा helpful रहेगा और तुरंती learn हो जाएगा, तो twice time फिर से करते हैं क्या means a born child did the fire, a born child did the fire next है once bitten, twice time, once bitten, twice time अगर एक बर क्या हो जाए, कोई गलती हो जाए, तो उसको दुबारा वो गलती नहीं करता है और साबधानी से अपना कारे करता है next देखते हैं among supports, क्या है, a figure among supports, अंधों में काना राजा हिंदी मीनिंग क्या है, अंधों में काना राजा यानि कि कम बुद्धिमान लोकों में अधिक बुद्धिमान होना ऐसे लोग जो कम intelligent है या कम उनको knowledge है उसमें कोई क्या हो जाना, एक बहुत जादा बुद्धिमान होना next मोब करते हैं, 23rd रहेगा हमारा a little knowledge is a dangerous thing क्या मीनिंग है, a little knowledge is dangerous thing half knowledge is dangerous इसका second meaning, second proverb भी कह रहेगा half knowledge is dangerous यानि कि अगर हमें कम ग्यान हो तो वो हमारे लिए क्या होता है, खत्रा होता है तो इसका अगर हिंदी में देखेंगे तो हिंदी में कौन सी कहवत बनती है हिंदी में बनती है, नीम हकीम खत्राये जान चीजों की अधूरी जानकारी होना खत्राये जान, क्यों क्योंकि हमें पूरी चीज को detail में नहीं पता होती है कोई भी चीज और आधा अधूरा ग्यान रहता है तो आधा अधूरा ग्यान ही लेकर हम उस चीज में कूत पड़ते हैं, जो कि हमारे लिए बत्राख़ना सबी हो सकता है नेक्स्ट देख recursos है भी वुल्फ इन लाम्स क्लोथिंग क्या है अपका भी झाल में भी या ठीक है क्या है आपका भेड्या है तो इतमीन्स क्या होगा आपका उपर से भला और अंदर से बुरा यानि कि a wolf in lamb's clothing क्या हुआ कि आप उपर से बहुत अच्छे हो बट आपके अंदर क्या है आपके दिल में या आपके दिमाग में क्या है बहुत बुरा-बुरा है कुछ भी अच्छा नहीं है I hope properly understood next move करते है 25th proverb है means हम लोगों का कहावत है इसका meaning क्या है all is well that ends well it means क्या है अंत भला तो सब बला हिंदी में क्या बनेगा अंत भला तो सब बला और इंग्लिश का क्या होगा all is well that ends well अगर आपको हिंदी इंग्लिश दोनों का पता रहेगा तो आप meaning उसकी automatically अराम से अच्छे से निकाल सकते हैं तो अगर meaning क्या है आखिर में क्या होता है वह माइने रखता है पूरा क्या हो जाता जैसे कोई movie आप देखते हो तो आपको पूरा movie तो आप अच्छे से देख लेते हो बट अगर उसके ending अच्छी नहीं होती है तो आपको फिर वह अच्छा नहीं लगता अगर at the last आपको आपके मन चाहा ending मिल जाती है तो आप क्या कहते हो हां कि यह अच्छी movie थी last में ऐसा ही होना चाहिए था और ऐसा हो गया इसका meaning क्या हो जाएगा आपका हिंदी में अगर देखेंगे तो क्या है दूर के ढोल सुहामने लगते है और meaning पर जाएगे तो meaning है दूर से चीज़े अच्छी लगती है जो दूसरों के पास होता है वहाँ अधिक महतल लगता है मतलब जो चीज़ हमें दूसरों के पास हम देखते हैं तब हमको लगता है कि हाँ वो बहुत ही ज़ादा important है expensive है यह बहुत ही मूल लिवान है बट जब वो अपने पास खुद के पास वो चीज़ आती है तब हम उस चीज़ की इतनी कदर नहीं कर पाते हैं आगे move करते हैं next है 27th a bad workman blames his tools क्या है a bad workman blames his tools नाच ना जाने आंगन ठेड़ा it means खुद को काम नहीं आता है बट हम यह बोलते हैं कि अरे यह तो आंगन ही ठेड़ा है या हमें खुद काम नहीं करना आता है हम दूसरी चीज़ों पर क्या करते हैं उसमें नुकसान दूश या कमी ढूनते हैं तो अपनी कमी से कुछ ना करपाने का दोश अन्य चीज़ों पर देना यानि कि हम खुद नहीं पढ़ रहे हैं हम खुद एक्जाम नहीं दे रहे हैं बाद में इजाम दे के आया हैं गोल्ड हर चमकने वाली चीज सुना नहीं होती कि ग्लिटर्स तो देखते हैं न बहुत शाइन करते हैं तो इसका मतलब क्या है जो भी चीज चमकता है इसका मतलब यह नहीं कि वो सुना है बाहरी रंग रूप से प्रभावित नहीं होना चाहिए हमें किसी के भी बाहर से देखने में अच्छा था आप वो समन ले आए पर अंदर से जब यूज किया आपको पता चला कि वो तो बहुत ही चीप था नेक्स्ट मूव करते हैं प्रोवर्ब 29 की तरफ यू कैनाट लिव इन रोम और फाइट विद द पोप जल में रहकर मगर से बैर ठीक नहीं है यान इंटेलिजेंट हो बहुत जादा मीनिंगफुल हो उसको बहुत जादा समझ हो चीजों की तो हमें उससे दुश्मनी नहीं करनी चाहिए नेक्स्ट है प्रोवर्ब 30 है टिट फॉर टैट मीन्स होता है जैसे को तैसा अच्छे के साथ अच्छा और बुरे के साथ बुरा करन टिट फॉर टैट मीन्स क्या होता है जो कोई अच्छा करे तो उसके साथ अच्छा करो और जो कोई बुरा करे उसके साथ बुरा ऐसा यह क्या है आपका टिट फॉर टैट यह हमारा प्रोवर्ब्स कहलाता है नेक्स्ट प्रोवर्ब 31 है इसमें क्या है अफ्रेंड इस नीड is a friend indeed अपना वही जो आवे काम यानि कि अपना वही जो आवे काम मुसीबत में काम आने वाले व्यक्ति ही सच्चा मित्र होता है चाहे वो अपना हो फ्रेंड हो या नहीं हो बड़ अगर वो आपकी problem में आपका साथ दे रहा है तो उससे बड़ा आपके लिए कोई नहीं हो सकता है उससे ज़्यादा important आपके लिए नहीं हो सकता है next है प्रोब 32 है don't look a gift horse in the mouth क्या है don't look a gift horse in the mouth दान की बच्चिया के दात नहीं देखे जाते मतलब जो चीज आपने दान में मिली चीजों में हमें कमी नहीं निकाननी चाहिए क्योंकि अगर कोई आपको gift देता है तो हम ये नहीं कहना चाहिए हमें कि अरे उसका price ऐसा था वो अच्छा नहीं था हमें उस इंसान की भावना को देखना चाहिए सहराना चाहिए कि वो कितने मन से हमें देता है वो अपनी capacity के हिसाब से अपनी हिसाब से देता है कि कितना वो कर सकता है तो जब भी कोई किसी को gift दे या आपको मिले तो कभी भी आप उसका मूल नहीं लगाना चाहिए तो वही क्या कह रहा है don't look a gift horse in the mouth next है the pot is calling the cattle black क्या है the pot is calling the cattle black ultra cha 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 जैसा काटोगे, यानि कि हम जैसा कर्म करेंगे, जैसा काम करेंगे, हमें वैसा ही फल मिलेगा, जो बच्चे मेहनत से पढ़ाई करेंगे, उनको मार्क्स भी अच्छे मिलेंगे, वो अपने मार्कस से संतुस्ट रहेंगे, उनको अपने मार्कस से रहेगा, उन्होंने जितनी म मतलब वहाँ पे कुछ जोल है या कोई बात हो गई है कुछ ना कुछ वहाँ पे गड़ पड़ है इत मिन्स क्या है more to eat than meets the eye next है हमारा 36 है between the devil and deep sea क्या है between the devil and the deep sea हिंदी में अगर देखेंगे तो आगे कुवा पीछे खाई तो इसका क्या है आगे कुवा है और पीछे खाई है हैं इंगलिश में proverb है आपका between the devil and the deep sea तो आपका यहाँ पे एक्विवेलेंट का अगर अगर तेह Hundी में देखेंगे तो आगे कुवा पीछे खाई इस तरीके से, next देखते हैं, speak, think of the devil and the devil is here, मतलब नाम लिया और शैतान हाजिर, बोलते हैं, speak or think, यानि कि सोचा या उसके बारे में बोला और devil and devil is here, तो मेंज क्या है, नाम लिया और शैतान हाजिर, किसी के बारे में सोचते बोलते ही समय, वो सामने आ जाना, तो इस तरीके स हो सकता है, तो अभी तक आप हिंदी में बोलते थे, अब आप इंलिक्ष में भी बोल सकते हो, speak of thing, the devil and the devil is here, next है आपका, to turn tail, to show a clear pairs of heels, to turn tail, इसका मिन्द क्या है, दुम दबा कर भाग जाना, क्या होगा हिंदी में, दुम दबा कर भाग जाना, to turn tail, और या फिर दूसा क्य हो सकता है, to show a clear pairs of heels, डर के भाग जाना, हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, बच्चों यहाँ पर डर कर भाग जाना, प्रोवर्फ 39 देखते हैं, when in Rome, do as Romans do, when in Rome, do as Romans do, means, जैसे आप जहां पर हो, वहां के ही जैसे रहो, जैसा देश हो, वैसा ही भेश रखना चाहिए, वरना लोग बेवकूफ समझते हैं, आपको, तो जहां के अनुसार रहना चाहिए, मतलब जहां आप जैसे प्लेस पे रह रह रहे हो, उसी के accordingly आपको वहां के accordingly पे रहना चाहिए, जैसा climate होता है, लोग अपने आपको उसी तरीके से, वहां पे survive करने के लिए adjust कर लेते हैं, तो same ह नेक्स्ट है, प्रॉबब 40 है हमारा, लोग के कराइग वर कर रहन है कैया है, एकरा रहे लोग करते हैं, नहीं चाहिए कभी भी क्यों क्यों कि अब वो हो गया है अब हम उसको सुधार नहीं सकते हैं और हमें क्या करना चाहिए हो दुबारा गलती ना हूँ तो हमें उस चीज़ पे धान देना चाहिए next है हमारा proverb 41 है a black sheep तो घरका भेदी लंका डाई हिंदी में क्या कहावत है घरका भेदी लंका डाई it means गरीबी व्यक्ति दुश्मन के साथ मिलकर अधिक नुकसान पहुचा सकता है जो sorry करीबी व्यक्ति जो बहुत जादा आपका known person है जो आपके लिए बहुत जादा बोलता है कि well visher है आपका वही आपके पीट पीछे क्या करेगा बात में आपको नुकसान पहुचा सकता है आगे देखते हैं next है over shoes over boots क्या है आपका over shoes over boots ओकली में सर दिया तो मुसलो से क्या डरना क्या है ओकली में सर दिया तो मुसलो से क्या डरना यानि कि जब एक बार आपने चुनाओती या कोई भी आपने काम को हाँ कह दिया फिर आपको वहाँ पे उसकी problems नहीं देख सकते हो अगर आपने form डाल दिया exam आप उसके previous year के question paper solve कर रहा है तो आपको यह याद रखना है कि कोई भी चीज लाइफ में difficult नहीं होती बस वो उस समय की situations होती है जब तक कि हम उसे अपने time नहीं देते हैं अगर आप एक बड़ time दे दोगे ना तो कोई भी चीज आपके लिए difficult नहीं होगे I hope यह section आपको बहुत अच्छे से समझ में आया तो आप हमारे telegram को join कर सकते हैं every night 9 p.m आपका quiz होता है questions की वहाँ पे आपका Hindi, English, Non-Technical, Technical सारे quiz होते है 9 p.m पे आपके वहाँ पे आपको PDF भी मिल जाएगी हमारे telegram channel पे तो यह हमारा क्या है telegram channel है यहाँ से आप इसको telegram channel को join कर सकते हैं और description box में भी उसका link मिल जाएगा and thanks for watching and don't forget to like, share, subscribe and comments thanks for watching